वर्ल्ड कप 2023 से पहले ऑस्ट्रेलिया की टीम इंडिया के दौरे पर है, जहां तीन मैचों की ओडीआई सीरीज खेली जा रही है, जिसका पहला मुकाबला मोहाली के आईएस बिंद्रा स्टेडियम में खेला गया, जिसे टीम इंडिया के बल्लेबाजों और गेंदबाजों ने शानदार प्रदर्शन करते हुए पांच विकेट अपने नाम कर लिया और जीत के साथ सीरीज का आगाज किया है। लेकिन अभी भी दोस्तों दो ओडीआई मैच खेले जाने बाकी हैं, जिसमें टीम इंडिया को जीत दर्ज करना बेहद ही जरूरी है और अगर ये दोनों मैच ऑस्ट्रेलिया की टीम अपने नाम कर लेती है तो टीम इंडिया को ये सीरीज गंवानी पड़ सकती है। वेल बता दें कि पहला ओडीआई मैच जीतते ही टीम इंडिया तीनों फॉर्मेट में नंबर वन टीम बन चुकी है। जी हां दोस्तों, चाहे वो टेस्ट रैंकिंग हो, ओडीआई रैंकिंग हो या फिर टी ट्वेंटी रैंकिंग। लेकिन दोस्तों अभी आने वाले दोनों ओडीआई मैचेस भी टीम इंडिया के लिए जीतना बेहद जरूरी है। तो ऐसे में आज के हमारे इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं India vs Australia के बीच होने वाले 2nd ODI match को, जहां पर आपको बताएंगे पिच का हाल, वेदर रिपोर्ट के बारे में, साथ ही साथ Playing 11 और Key Players के नाम। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Cricket Line Guru चैनल के प्री मैच एनालिसिस सेगमेंट में। तो शुरुआत करते हैं आज के हमारे मैच प्रीव्यू की। तो दोस्तों देखिए, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो 2nd ODI match है वो होलकर क्रिकेट स्टेडियम इंदौर में खेला जाएगा 24 सितंबर को संडे के दिन दोपहर डेढ़ बजे। यानी कि पहला मुकाबला खेला गया था पंजाब में और अब ये दूसरा मुकाबला खेला जाएगा इंदौर में। तो यहाँ की Pitch Report पर अगर नजर डाली जाए तो टोटल मैचेस खेले गए हैं यहाँ पर छह, चार मुकाबले जीते हैं फर्स्ट बैटिंग करते हुए टीम ने, तो वहीं दो मुकाबले जीते हैं सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने। एवरेज स्कोर यहाँ पर फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम का रहा है 320 का। हाईएस्ट स्कोर बनाया है टीम इंडिया ने 480 का, तो वहीं लोएस्ट स्कोर रहा है साउथ अफ्रीका की टीम के नाम, जिन्होंने 10 विकेट पर 225 रन स्कोर किए थे। स्कोरिंग पैटर्न की अगर बात करें तो दोस्तों 200 से कम का स्कोर यहाँ एक भी बार नहीं बना है, तो वहीं स्कोर बिटवीन 200 एंड 249 वन टाइम बना है, स्कोर बिटवीन 250 एंड 299 बना है थ्री टाइम्स, तो वहीं स्कोर अबव 300 बना है टू टाइम्स। तो देखिए ये तो हो गई पिच की बात। अब अगर head-to-head कंपैरिजन की बात करें कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में कितने मैचेस खेले गए हैं, किसका पलड़ा भारी है, तो देखिए जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं 147 मैचेस खेले गए हैं इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, दस मुकाबलों का कोई भी रिजल्ट नहीं निकला है। तो वहीं टीम इंडिया ने 55 मैचेस में जीत दर्ज की है, तो वहीं ऑस्ट्रेलिया ने जीते हैं 82 मैचेस। तो ऐसे में दोस्तों देखिए केएल राहुल को टीम का कप्तान बनाया गया है दो ओडीआई मैचेस के लिए। पहला ओडीआई मैच वो जीत चुके हैं, तो वहीं 2nd ODI match में भी उनके लिए अग्नि परीक्षा रहने वाली है, क्योंकि वर्ल्ड कप की शुरुआत होने वाली है। तो ऐसे में यहाँ पर केएल राहुल को कहीं ना कहीं टेस्ट किया जा रहा है। तो ऐसे में 2nd ODI match में क्या केएल राहुल अपनी कप्तानी में टीम इंडिया को ये जीत दिलाने में कामयाब होंगे, ये देखना बहुत दिलचस्प होगा। इसके लिए केएल राहुल किन ग्यारह प्लेयर्स को देंगे मौका अपनी Playing 11 में खेलने का, क्या वो चेंजेस करना चाहेंगे, किसी और खिलाड़ी को मौका देना चाहेंगे? तो चलिए बात कर लेते हैं आखिर क्या हो सकती है टीम इंडिया की Probable Playing 11। तो यहाँ पर जो खिलाड़ी शामिल रह सकते हैं वो होंगे शुभमन गिल, ऋतुराज गायकवाड़, क्योंकि देखिए दोस्तों फर्स्ट ओडीआई मैच में इन दोनों ही खिलाड़ियों की ओपनिंग जोड़ी बहुत ही शानदार रही और दोनों ने ही हाफ सेंचुरी कंप्लीट करते हुए बहुत ही बढ़िया रन स्कोर किए। इनके अलावा है श्रेयस अय्यर, केएल राहुल, ईशान किशन, सूर्यकुमार यादव, रविंद्र जडेजा, रविचंद्रन अश्विन, शार्दुल ठाकुर, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद शमी। तो ये वो 11 खिलाड़ी होंगे दोस्तों जो एक बार फिर से हमें 2nd ODI match में नजर आ सकते हैं। वेल, यहाँ पर कोई भी बदलाव हमें देखने को नहीं मिल सकता क्योंकि मोहम्मद शमी बहुत ही अच्छे गेंदबाज साबित रहे। फर्स्ट ओडीआई मैच में 5 विकेट उन्होंने अपने नाम किए थे। तो ऐसे में Key Players पर अगर नजर डाली जाए कि 2nd ODI match में कौन से वो बल्लेबाज और गेंदबाज होंगे जो कि बढ़िया रन स्कोर करते हुए अच्छे विकेट अपने नाम करते हुए इस सीरीज को अपने नाम करेंगे। तो चलिए आपको बताते हैं Key Players के नाम जिन्हें आप अपनी fantasy team का भी हिस्सा बना सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर पहला नाम हमने शामिल किया है शुभमन गिल का, जिन्होंने मात्र 63 बॉल्स में 74 रन की पारी खेली थी और इस दौरान उनका स्ट्राइक रेट रहा था 170.46 का। अगला नाम है ऋतुराज गायकवाड़ का, जिन्होंने फर्स्ट ओडीआई मैच में 10 चौकों की मदद से दोस्तों 71 रन की पारी खेली थी और उनका स्ट्राइक रेट था 92.21 का। अगला नाम है केएल राहुल का, जो कि टीम के कप्तान हैं। उन्होंने फर्स्ट ओडीआई मैच में 92.06 के स्ट्राइक रेट से 58 रन की अर्धशतकीय पारी खेली थी। और अगला नाम है दोस्तों यहाँ पर सूर्य कुमार यादव का। तो दोस्तों सूर्य कुमार यादव ने काफी वक्त के बाद अर्धशतकीय पारी खेली है ओडीआई सीरीज में और यहाँ पर उन्होंने 50 रन स्कोर किए थे और उनका स्ट्राइक रेट था 102.04 का। तो दोस्तों देखिए ये जो चार बल्लेबाज हैं इनकी कंसिस्टेंसी हमें देखने को मिल सकती है नेक्स्ट ओडीआई मैच में। अब इनके अलावा गेंदबाजी पर अगर नजर आ ली जाए तो मोहम्मद शमी है यहाँ पर, जिन्होंने पहले ही ओडीआई मैच में शानदार गेंदबाजी करते हुए 5 ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों को पवेलियन भेजा था। इनके अलावा रविचंद्रन अश्विन है, जिन्हें बहुत ही टाइम बाद ओडीआई सीरीज के लिए टीम इंडिया में शामिल किया गया है, जिन्होंने पहले ही मुकाबले में एक विकेट अपने नाम किया था। तो वहीं आखिरी नाम है जसप्रीत बुमराह का, जिन्होंने फर्स्ट ओडीआई मैच में एक विकेट अपने नाम किया था। तो दोस्तों ये वो खिलाड़ी हो गए जो कि अच्छा प्रदर्शन करते हुए हमें एक बार फिर से नजर आ सकते हैं और जिन्हें आप अपनी fantasy team का भी हिस्सा बना सकते हैं। चलिए ये तो बात हो गई टीम इंडिया की, अब बात कर लेते हैं ऑस्ट्रेलिया की टीम की कि आखिर यहाँ पर जो पैट कमिंस हैं टीम के कप्तान, वो किन 11 खिलाड़ियों को मौका देंगे ऑस्ट्रेलिया की Playing 11 में, तो इसके बारे में भी आपको बता देते हैं। तो पहला नाम है यहाँ पर डेविड वार्नर का, मिचेल मार्श है यहाँ, Steve Smith, Marnus Labuschagne, Cameron Green, Josh Inglis, Marcus Stoinis, Matthew Short, Pat Cummins, Sean Abbott और एडम जंपा। इन 11 खिलाड़ियों को एक बार फिर से पैट कमिंस मौका देंगे इंडिया के खिलाफ भिड़ने का, क्योंकि देखिए यहाँ पर पिच अलग होगी। मोहाली में पहला मुकाबला खेला गया था, लेकिन अब बारी है इंदौर की। तो दोस्तों 2nd ODI match में देखना होगा कि क्या पैट कमिंस जो कि टीम के कप्तान है वो यहाँ पर कुछ बदलाव करते हुए दिखाई देते हैं या फिर नहीं। अब बात करें ऑस्ट्रेलिया के Key Players की, तो डेविड वार्नर हैं, जिन्होंने फर्स्ट ओडीआई मैच में टीम इंडिया के खिलाफ शानदार बल्लेबाजी करते हुए अर्धशतकीय पारी खेलते हुए 52 रन स्कोर किए थे। इनके अलावा स्टीव स्मिथ हैं, जिन्होंने फर्स्ट ओडीआई मैच में इंडिया के खिलाफ 41 रन बनाए थे। और अगला नाम है जॉस इंग्लिस का, जिन्होंने 45 रन की पारी खेली थी इंडिया के खिलाफ मोहाली में। पैट कमिंग्स की अगर बात करें तो दोस्तों वो एक ऑलराउंडर खिलाड़ी भी हैं और फर्स्ट ओडीआई मैच में मात्र 9 गेंदों में उन्होंने 21 रन की पारी खेली थी, साथ ही साथ एक विकेट भी अपने नाम किया था। अब अगर गेंदबाजों को देखा जाए तो शॉन एबॉट ने एक विकेट निकाला था इंडिया के खिलाफ और एडम जंपा ने दो विकेट चटकाए थे। तो ये हो गए दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के Key Players. अब दोस्तों कंक्लूजन से पहले वेदर की बात कर ले तो देखिए इंदौर में संडे के दिन थोड़ा सा बारिश की संभावना नजर आ रही है, लेकिन कहीं ना कहीं ये मुकाबला पूरा होता हुआ हम जरूर देख सकेंगे। तो अब बात कर लेते हैं फाइनली कंक्लूजन की कि कौन सी टीम होगी जो कि ये मुकाबला जीतती हुई नजर आएगी। तो देखिए अगर टीम की परफॉर्मेंस के हिसाब से देखा जाए तो टीम इंडिया जिस फॉर्म में इस वक्त चल रही है, एशिया कप में जिस तरीके का उन्होंने प्रदर्शन किया और अभी फर्स्ट ओडीआई मैच में जो बल्लेबाज और गेंदबाज की परफॉर्मेंस देखने को मिली, उस हिसाब से टीम इंडिया के चांसेस यहां पर ज्यादा नजर आ रही हैं, यानी कि टीम इंडिया इस सीरीज को एक बार फिर से अपने नाम कर सकती है। तो वहीं अगर पिच के हिसाब से बात करें तो फर्स्ट बैटिंग करते हुए टीम इस मुकाबले में जीत दर्ज कर सकती है। वेल, आपके हिसाब से क्या ऑस्ट्रेलिया की टीम यहां पर टीम इंडिया को मात देने में कामयाब होगी? क्या लगता है आपको? नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय हमारे साथ जरूर शेयर करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो में आपसे होगी फिर मुलाकात। तब तक के लिए आप देखते रहिए cricket line Guru. So stay tuned and keep watching.